रिज़वी जो अपने बयानों से, विवादास्पद बयानों से अक्सर चर्चा में रहते हैं, जिन्होंने मुस्लिम समाज का पवित्र ग्रंथ जो कुरान हकीम बोलते हैं, कुरान शरीफ बोलते हैं, उसके अंदर चेंजेस की बात कही थी और बहुत चर्चा का विषय बने थे। उन्हीं पर एक आरोप है, खबर लखनऊ से है। वसीम रिज़वी पर एक महिला ने दुष्कर्म का आरोप लगाया और वो थाने पहुंची, वकीलों का पैनल उसके साथ था, समर्थकों समर्थकों का पैनल उसके साथ था और उसका खुला आरोप है कि वसीम रिज़वी पिछले पाँच महीनों से उसके साथ दुष्कर्म कर कर रहा था। हालांकि वो महिला जो है वो कोई और नहीं, उसी के ड्राइवर की पत्नी है। महिला का खुला आरोप है, वीडियो में आप देख सकते हैं कि उसका कहना कि उसके पति को महीने पिछले पाँच महीनों से वो अक्सर बाहर भेज दिया करता था और उसके बाद उसकी पत्नी के साथ, उस महिला के साथ वो दुष्कर्म का काम किया करता था, जो और डराता था, धमकाता था और वीडियो वगैरह बना करके उसको ब्लैकमेल करने की कोशिश भी करता था। महिला का खुला आरोप है। लखनऊ के सादतगंज के अंदर महिला आई और अपनी व्यथा सुनाई अधिकारियों के सामने। पुलिस इसमें कार्रवाई करने की बात कह रही है, लेकिन महिला का बड़ा आरोप वसीम रिज़वी के खिलाफ कि उसी के ड्राइवर की पत्नी, जिसका आरोप है कि वसीम रिज़वी पिछले पाँच महीनों से उसके साथ इस वारदात को अंजाम दे रहा था। अगर ये आरोप सही साबित होते हैं तो वसीम रिज़वी को जेल जाने से कोई नहीं रोक पाएगा। यह वो वसीम रिज़वी जिसके बारे में हम आपको बता दें कि पिछले दिनों और काफ़ी टाइम से ही वो अपने बातों से चर्चा में बना रहने की कोशिश करता था। कुछ संरक्षण भी उसे प्राप्त था, वह शिया वक्फ बोर्ड का चेयरमैन भी था और वो इसी तरह के पिछले घोटालों में, वो हम आपको आगे बताएंगे कि किस तरह की पहले एफ I R उस पर हो चुकी है। लेकिन फिलहाल बड़ी खबर, वसीम रिज़वी पर एक ऐसी महिला ने आरोप लगाया जो उसके ड्राइवर की पत्नी है और दुष्कर्म यानी कि बलात्कार का आरोप है। आरोप अगर साबित हो जाता है तो वसीम रिज़वी जेल जाएगा। अब वसीम रिज़वी के बारे में संक्षिप्त में हम आपको कुछ बातें और बता देते हैं। ये अकेला मामला नहीं है जिस पर वसीम रिज़वी पर यह आरोप लगा। इससे पहले भी जब वो शिया वक्फ बोर्ड के चेयरमैन थे, उन्होंने पर दो एफ I R उन पर दर्ज हैं, जिसमें उन्होंने ज़मीन के लेने देने पर, बेचने पर, गलत गैर कानूनी तरीके से बैनामा करने पर उन पर आरोप है कि उन पर ज़मीनों का घोटाला है, जिसकी जांच चल रही है। दो हज़ार बीस में दो अलग अलग जगहों से इन पर मुकदमे हैं। ये चर्चा का विषय इसलिए बना रहता है क्योंकि वसीम रिज़वी अपने ही समाज यानी कि मुस्लिम समाज के बारे में कभी ये बात बोलते हैं कि बच्चे जानवरों की तरह पैदा नहीं करने चाहिए, कभी वो उनके पवित्र ग्रंथ यानी कि कुरान हकीम के मुतालिक ऐसी बात कहते हैं कि इसके अंदर से एक धार्मिक उन्माद भड़कता है, मदरसों के अंदर चेंजेस होने चाहिए। और अभी पिछले दिनों छब्बीस आयतें बताई थी उन्होंने, जो सेंटेंस बोलते हैं कुरान के अंदर छब्बीस सेंटेंस को चेंज करने की बात कही थी, जिसमें पूरी दुनिया में हिंदुस्तान के आलिमों ने भी और पूरी दुनिया के लोगों ने मजम्मत कंडम किया था कि वसीम रिज़वी को इस तरह की बातें नहीं करनी चाहिए। अब उसी वसीम रिज़वी पर महिला आरोप लगा रही है कि वो बलात्कार का आरोपी है। उस कुरान हकीम की छब्बीस आयत चेंज करने के वाला वसीम रिज़वी उसी पवित्र ग्रंथ से इस बात को निकाल कर नहीं पढ़ पाया कि किस तरह से इंसान के किरदार को ये किताबें जितने भी ग्रंथ हैं वो उसके किरदार को, चरित्र को ऊंचा उठाती हैं। बहरहाल ये हम आपको बात खबर बता रहे थे। अब वसीम रिजवी के बारे में जब ये खबर आई, इसके बारे में आप अपने मोबाइल से विकीपीडिया कर सकते हैं, देख सकते हैं कि वसीम रिजवी का जो पिछला जीवन है वो किस तरह सा है। हम आपको तीन या चार लाइनों में ही बताते हैं कि वसीम रिजवी के बारे में विकीपीडिया क्या लिखता है, वो हम आपको हूबहू सुना देते हैं। वसीम रिजवी के विवादों के बारे में लिखा है, वसीम रिजवी के जीवन और जो पिछला जीवन है उसके बारे में भी लिखा है। हमने जैसे विकीपीडिया खोला तो उसके अंदर लिखा है कि वसीम रिजवी एक रेलवे कर्मचारी का बेटा है। दो हज़ार में लखनऊ में ओल्ड सिटी की कश्मीरी मोहल्ला वार्ड से समाजवादी पार्टी के नगर सेवक भी चुने गए थे। दो हज़ार अठारह में शिया वक्फ सेंट्रल वक्फ बोर्ड के सदस्य बने। दो हज़ार बारह में शिया धर्मगुरु कल्बे जब्बात के साथ रिजवी को छह साल के लिए सपा से निष्कासित कर दिया गया था। अपने बयानों से कई बार वो ऐसा वक्तव्य दे चुके हैं जिसमें देश की नौ विवादित मस्जिदों को हिंदुओं को सौंप दें मुसलमान, इस तरह से भी उन्होंने कहा था। अब जीवनी के बारे में आप देख लीजिए, आप विकीपीडिया में जाके देख सकते हैं कि किस तरह का इसका पिछला जीवन रहा है। वसीम रिजवी बारहवीं क्लास के बाद जब नैनीताल कॉलेज में प्रवेश लिया, लेकिन लिखा है इसके अंदर कि अपनी कमज़ोर मानसिकता और चरित्र खराब होने के कारण उन्होंने पढ़ाई भी छोड़नी पड़ी। यानी कि इसका चरित्र पहले से ख़राब था। नैनीताल में जब ये ग्रेजुएशन कर रहा था उस समय खराब मानसिकता और चरित्र खराब होने की वजह से इनको पढ़ाई छोड़नी पड़ी। ये विकीपीडिया में इनके बारे में लिखा है, ये हमने नहीं लिखा, आपकी स्क्रीन पर लगा हुआ है। इसके आगे लिखते हैं कि वो सऊदी अरब चले गए और एक होटल में निचले दर्जे का सफाई का काम करने लगे। यानी कि एक होटल में वेटर से भी जो निचले दर्जे का कुछ सफाई का काम होता है उसको किया। उसके बाद उनको जापान जाने का मौका मिला और जापान में उन्होंने कारखाने में मजदूरी की, ये लिखा है इनके विकीपीडिया में। उसके बाद ये अमेरिका जाने चले गए, उन्होंने वहाँ स्टोर के स्टोर में काम किया और अपनी चोरी की आदत के कारण, दोबारा सुन लीजिए, अमेरिका जब गए एक स्टोर में काम किया तो अपनी चोरी की आदत के कारण उन्हें भारत लौटना पड़ा और यहाँ उन्होंने ट्रेडिंग का काम करना शुरू किया। यानी कि ये आदमी शुरू से ही, इसका चरित्र, इसका पिछला जीवन इस बात में रहा कि अक्सर धोखाधड़ी करता रहा। और जब शिया वक्फ बोर्ड का चेयरमैन ये बना तो इस पर मुकदमे कायम हुए। हम आपको बता देते हैं कि इसके मुकदमे जो कायम हुए हैं इनके वक्तव्य के बाद भी हुए हैं। और दो हज़ार जनवरी में इस इन्होंने कहा दो हज़ार बीस में कि जनसंख्या नियंत्रण पर संभावित कानून का समर्थन करते हुए वसीम रिजवी ने कहा कि कुछ लोग मानते हैं कि बच्चों का जन्म प्राकृतिक है और इसमें कोई छेड़छाड़ नहीं करनी चाहिए। और कुरान की आयतों को छब्बीस हटाने को सर्वोच्च न्यायालय में इन्होंने जनहित याचिका दायर भी की थी जो इनकी निरस्त कर दी गई है। उसी वक्त से ये आदमी चर्चा का विषय बना हुआ है। किस वजह से इस तरह के विवादास्पद बयान देता है ये तो समझ से परे है, लेकिन जो पहला इंप्रेशन सामने आता है वो यही है कि ये किसी खास एक वर्ग को सरकार में बैठे कुछ लोगों को खुश करने की कोशिश करता है, जिससे ये बात जाहिर हो जाए कि मैं कितना बड़ा भारतीय हूँ, कितना बड़ा मुस्लिमों के खिलाफ हूँ, जिससे खुश होकर इसको शायद कुछ मिल जाए। लेकिन कानून अपना काम कर रहा है। पहले भी इसके साथ दो हज़ार बीस में योगी सरकार में ही मुकदमे दर्ज हुए हैं और अब जिस तरह से महिला का आरोप इस पर है, अगर ये साबित होता है, पुलिस इंक्वायरी करती है, तो इसके अंदर ये दुष्कर्म के आरोप में जेल भी जाएगा और पता चल जाएगा कि वसीम रिज़वी के मुंह से निकलने वाला पहले जो शब्द थे वो भी एक छलावा थे, एक झूठ था, एक धोखा था। और अब औरतों की इज्जत ना करने में और उसके साथ दुष्कर्म करने में ये मामला सामने आया है, इसमें वसीम रिज़वी पर आरोप साबित होते हैं तो वो जेल भी जाएगा और उन लोगों का समर्थन उस महिला को प्राप्त होगा कि जिनके बारे में ये बार बार ये कहता था एक खास वर्ग के बारे में कि इस तरह से आयातें हटा दी जाएं, इस तरह से बच्चे नहीं पैदा करने चाहिए। मस्जिद मस्जिद का मसला हो, मंदिर का मसला हो, न्यायालय बैठे हैं वो हल करने के लिए, लेकिन इस तरह के कुकुरमुत्ते जब सोसाइटी से निकलकर आगे आते हैं, किसी भी धर्म के अंदर हो, तो वो धर्मों के बीच में, दो समुदायों के बीच में खाई बांटने का काम करते हैं, दो समुदायों को अलग करने का काम करते हैं। अब पर्सनली इस पर मुकदमा हुआ। देखने वाली बात यही है कि पुलिस किसी के संरक्षण में इसके इसके संरक्षण की वजह से इस पर कार्रवाई धीमी करती है या कानून के अनुरूप इस पर कार्रवाई करते हुए मामले को साबित अगर होता है तो उसको जेल भेजती है।
Millat Times को आपकी ज़रूरत है, हमारी आप माली मदद करें। हर महीने सिर्फ सौ रुपये और एक साल के लिए एक साथ सिर्फ हज़ार रुपये। रकम भेजने के लिए यहाँ दिए गए PhonePe, Google Pay और Paytm नंबर का इस्तेमाल कर सकते हैं।